Hello guys, once again welcome back to your big guide channel. और इस वीडियो में बात करने वाला हूँ slicer function की मदद से हम कैसे कोई भी डेटा को बहुत ही ईजिली सॉर्ट कर सकते हैं और बहुत ही सिंपल तरीके से उसको प्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ पे जो डेटा है मेरे पास, यहाँ पे नाम है, कुछ ब्रांचेस हैं और उनका सेल्स है, ठीक है। वो डेटा को सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद में इंसर्ट टैब पे जाके पिवोट टेबल क्रिएट कर लेना है। चाहे तो नेक्स्ट पे कर सकते हैं, एग्जिस्टिंग पे भी कर सकते हैं या न्यू शीट पे भी कर सकते हैं। तो न्यू शीट के लिए सिंपली क्लिक कर देना है, यहाँ पे आपके पास जो डेटा है वो आ जाएगा। और ये जो फील्ड्स हैं आप इनको सेलेक्ट कर लेंगे, ये फील्ड को जैसे भी आप चाहें ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं। ब्रांच को चाहें आप फिल्टर में रख सकते हैं, कॉलम्स में रख सकते हैं या फिर वैल्यू में रख। ब्रांच को एग्जांपल में फिल्टर में रख देता हूँ, तो डेटा इस तरीके से आपके पास शॉर्ट होके आ जाता है। अब हमें जाना है एनालाइज टैब के अंदर और इंसर्ट slicer पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको किसी भी चीज़ का slicer चाहिए वो बना सकते हैं। बेसिकली इसमें slicer हमें बनाना अच्छा रहेगा ब्रांच का, क्योंकि हम अगर ब्रांच वाइज सेल पता करना है तो ओके कर दीजिए। ये हो गया आपका slicer रेडी। यहाँ पे अब ये slicer को उठा के आप जहाँ चाहें वहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। अभी आप चाहें तो सिर्फ एक पर्टिकुलर इस तरीके से एक पर्टिकुलर जगह का सेल आप देख सकते हैं कि मान लीजिए दुबई की ब्रांच में किस किस ने, मनीष और स्वामी कपूर ने कितना कितना सेल किया है, ठीक है। ये शारजाह में किस कौन कौन था, कितना सेल किया है, अबू धाबी में किसने कितना कितना कौन कौन किसने कितना सेल किया है, वो सब चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे जो फॉर्मेटिंग है वो भी आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं फॉर्मेटिंग के लिए, देखिए। और उसके बाद अगर आप चाहें तो ब्रांच वाइज नहीं, और आपको चाहे तो नेम वाइज अगर आपको सेल चाहिए तो वो भी आप सिंपली एनालाइज टैब में जाके इंसर्ट slicer, एक और slicer आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। ये देखिए आपके पास slicer यहाँ पे क्रिएट हो गया। ये slicer है सिंगल कॉलम में, आप देखिए इस तरीके से आप देखेंगे। अगर आप चाहें ये slicer को डबल कॉलम में भी आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे कॉलम जाइए, दो में कर दीजिए, एंटर कर दीजिए, ये दो कॉलम में आपके पास सेग्रीगेट होके आ जाएगा इस तरीके से। और इसको छोटा बड़ा चाहें वो भी कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। ये हो गया रेडी आपका। तो हसीब खान और ये ओके, अबू धाबी में कौन है, सीमा खन्ना है, उसने 29,000 सेल किया है। तो ये आपका slicer है जो आप जहाँ पे भी चाहें एडजस्ट कर सकते हैं। इस तरीके से आप अपना डेटा slicer की मदद से सेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना हो तो मिलना और बहुत सारे नए अपडेट्स के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।